हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ literature पर। दोस्तों, आज हम literature की दुनिया की जिस महान शख्सियत के बारे में बात करेंगे उनका नाम है जॉन डन। जॉन डन को मेटाफिजिकल स्कूल ऑफ पोएट्री के प्री एमिनेंट लीडर के साथ साथ इंग्लिश लैंग्वेज में ग्रेटेस्ट लव पोएट के रूप में भी जाना जाता है। उन्हें उनकी इंटेलिजेंट पोएट्री के अलावा रिलीजियस राइटिंग और सरमन्स के लिए याद किया जाता है। तो आइए चलिए शुरू करते हैं कहानी जॉन डन की। जॉन डन का जन्म 1572 में एक कैथोलिक फैमिली में एक ऐसे दौर में हुआ था जब इंग्लैंड में स्ट्रॉन्ग एंटी कैथोलिक सेंटिमेंट्स थे। जॉन डन के पिता का नाम भी जॉन था और वो लंदन के एक प्रॉस्परस मर्चेंट थे। उनकी माँ Elizabeth Heywood Catholic martyr Thomas More की ग्रैंड नीस थीं। 1576 में जॉन डन के पिता की डेथ हो गई और उनकी माँ ने एक वेल्दी विडोअर से शादी कर ली। 11 साल की उम्र में उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ज्वाइन की और इसके बाद कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की, लेकिन उनकी कैथोलिक फेथ की वजह से उन्हें इन दोनों ही जगहों से डिग्री नहीं मिल सकी। 20 साल की उम्र में जॉन डन ने लिंकन्स इन में लॉ की पढ़ाई करना शुरू किया और ऐसा लग रहा था कि उनका करियर लीगल या फिर डिप्लोमेटिक फील्ड में आकार लेगा। 1590s के दौरान उन्होंने अपनी ज़्यादातर पैतृक संपत्ति औरतों, किताबों और ट्रैवल करने में खर्च कर दी। उन्होंने अपनी ज़्यादातर लव लिरिक्स और इरोटिक पोएम्स इसी दौरान लिखी थीं। उनकी पोएम्स की शुरुआती किताबों सटायर्स और सॉन्ग एंड सॉनेट्स को उनके प्रशंसकों के बीच काफ़ी सराहना मिली थी। 1593 में जॉन डन के भाई हेनरी को कैथोलिक सिंपैथीज के लिए दोषी पाया गया और कुछ समय बाद प्रिजन में ही उसकी डेथ हो गई। इस घटना ने जॉन डन के मन में उनकी कैथोलिक फेथ को लेकर काफ़ी गंभीर सवाल खड़े कर दिए और उन्हें रिलीजन पर उनकी बेस्ट राइटिंग्स लिखने के लिए इंस्पायर किया। 25 साल की उम्र में जॉन डन की नियुक्ति सर थॉमस एगर्टन के प्राइवेट सेक्रेटरी के रूप में हुई, जो कि ग्रेट सील ऑफ इंग्लैंड के लॉर्ड कीपर थे। यहाँ कई सालों तक काम करने के दौरान जॉन डन ने एंग्लिकन फेथ को स्वीकार कर लिया। तरक्की की राह पर आगे बढ़ते हुए जॉन डन 1601 में पार्लियामेंट के मेंबर भी बन गए और इसी साल उन्होंने सर एगर्टन की 16 साल की भतीजी एन मूर से चोरी छुपे शादी कर ली। लॉर्ड एगर्टन और एन के पिता जॉर्ज मूर ने इस शादी को स्वीकार नहीं किया और सजा के तौर पर उन्होंने कोई दहेज नहीं दिया। लॉर्ड एगर्टन ने डन को नौकरी से निकाल दिया और कुछ समय उन्हें जेल में भी गुजारना पड़ा। अगले आठ सालों तक इस कपल को काफ़ी दुश्वारियों का सामना करना पड़ा, लेकिन उसके बाद एन के पिता ने इस शादी को स्वीकार कर लिया। 1610 में जॉन डन ने अपनी anti Catholic polemic Pseudo Martyr को पब्लिश किया।
इसमें उन्होंने यह तर्क सामने रखा कि रोमन कैथोलिक्स पोप के प्रति अपनी रिलीजियस लॉयल्टी को कॉम्प्रोमाइज़ किए बिना इंग्लैंड के किंग जेम्स फ़र्स्ट को सपोर्ट कर सकते हैं। इस तरह उन्हें इंग्लैंड के किंग का समर्थन और संरक्षण मिल गया। 1615 में जॉन डन की पादरी के रूप में नियुक्ति हुई और कुछ समय बाद ही उन्होंने रॉयल चैपलिन के रूप में उन्हें अपॉइंट किया गया। उनकी इलेबरेट मेटाफर्स, रिलीजियस सिंबॉलिज्म और ड्रामा में उनकी उत्कृष्टता ने जल्दी ही उन्हें एक महान उपदेशक के रूप में स्थापित कर दिया। 1617 में जॉन डन की वाइफ एन मूर की अपने बारहवें बच्चे को जन्म देने के कुछ दिनों बाद डेथ हो गई। अब लव पोएम्स लिखने का समय जा चुका था और डन ने अपनी सारी एनर्जी रिलीजियस सब्जेक्ट पर लिखने में लगा दी। 1621 में John Donne Saint Paul's Cathedral के डीन बनाए गए। गंभीर रूप से बीमार पड़ने पर उन्होंने डिवोशंस अपॉन इमरजेंट ओकेजन्स लिखी, जो कि 1624 में पब्लिश हुई। इसी साल जॉन डन को Vicar of Saint Dunstan's in the West नियुक्त किया गया और वो अपने इलाक्वेंट सरमन्स के लिए जाने जाने लगे। जैसे जैसे जॉन डन की सेहत बिगड़ती गई, डेथ के प्रति उनका ऑब्सेशन भी बढ़ता गया। अपनी मौत से पहले उन्होंने pre funeral sermon Death's Duel publish किया। थर्टी फ़र्स्ट मार्च 1631 को जॉन डन की डेथ हो गई और इसके अलावा मतलब ये Englishliterature की एक बड़ी क्षति मानी गई क्योंकि वो एक रिलीजियस फिगर हो गए थे और इस वजह से काफ़ी ज़्यादा इंग्लैंड में वो पॉपुलर भी थे। डन की राइटिंग कैरिज्मेटिक और इन्वेंटिव थी और उन्होंने इंग्लिश पोएट्स की आने वाली पीढ़ियों को प्रभावित किया। जॉन डन के काम को कुछ समय के लिए भुला दिया गया, लेकिन ट्वेंटी सेंचुरी में टी एस एलियट और यीट्स जैसे एडमायरर्स ने इसे रिवाइव किया। तो दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और आपने अब तक ये चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही।